नमस्ते दोस्तों आज का हमारा वॉक्षिट है बिफोर आफ्टर नमबर एन तो यह वीडियो हम स्टार्ट करता है जैसे कि आपने देख है कि मैंने एक पेपर लिया है उसमें दो सर्कल्स बना दिया है और एक arrow mark यहां पे point हो रहा है सामने वाले सर्कल्स यह यहां पे एक नमबर लिखा है यहां पे बच्चों को उसका after number लिखना है so 2 after 3, 10 after 11, 33 after 34 तो ऐसे आप कुछ वाक्षिट बना सकते हैं यह बहुत एजी है मैंने यहां पे सर्कल्स लिया है आप सर्कल्स के जगा पे कुछ स्क्वेर्स लिजिए ट्राइंगल्स लिजिए कुछ भी फ्लास बगर बना दिजिए तो ऐसे आप simply घर पे वाक्षिट बना सकते हैं यह हो गया after number का before number के लिए ही उस type के मैंने कुछ बनाया है जिसमें मैंने 2 hard saves लिया है और यहां पे ultra point किया है जिसे यहां पे कुछ अप जैसे देख रहे हैं कुछ flower type के मैंने point किया है वहां पे तो 11, it is the before number of 11, 10, 61 का क्या है? 60 तो ऐसे ही before after number के यह simply वाक्षिट आप घर पे ही बना सकते हैं कोई वाक्षिट बाहर से डाउनलोड करने की, प्रिंट आउट निकालने की आप कुछ भी करने की ज़र्यत नहीं है जैसे यहां पे third वाला दिख रहे है आप, जैसे मैंने यहां पे लीव का एक बड़ा सा मतलब tree type का, leaf type के कुछ बना दिया है मैंने तो यहां पे बच्चों को देख के समझे, यह दोनों हो गया, before and after का तो यह पहला वाला leaf चाहिए वो filled है और second वाला blank है सेम, यहां पे second वाला field है और पहला वाला blank है तो बच्चों को यह देख के समझ में आ जाएगा कि this is before number यह वाला walksheet जो बनाया है, यह before number, after number का है so this is, I need to write the after number and here I need to write the before number तो ऐसे easily आप दे सकते हैं बच्चों को कुछ द्रो करके यहां पे मैंने और एक वाला बनाया है, walksheet, before after number का तो यहां पे मैंने between number, middle number लिख दिया है यहां पे उसको before लिखना है और next में after लिखना है so before number is 8, 9, then 10 ऐसे भी आप बना सकते हैं, मैंने जिस बटरफ्लाइस ड्रो करके बनाया है 7, यहां पे तो before number क्या है, 6, after number क्या है, 8 तो यह बहुत ही easy है बच्चों के लिए उसके पहले before, after सिखाने के बाद आप in between सिखाना बच्चों को यूगि नहीं तो वो confused हो जाएंगे पहले एक एक करके सिखाना, पहले before, then after, then in between यूगि नहीं से कुछ सिखा सकते हैं बच्चों का, तो यह बहुत easy है, चारो वोक्षिट बहुत easy है, आप घार पर भी बना सकते हैं, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्रेब जरू कीजिए, thank you